अगर आप अपने computer या laptop में पास्वर्ट चेंज करना चाहते हैं तो उसको किस प्रकार करेंगे चलिए दिखते हैं वीडियो में simply आपको start menu में जाना है और search parameter टाइप करना है setting अब simply find a setting में search parameter टाइप करना है पास्वर्ट अब simply change your password पर click करेंगे यहां से password पर click करेंगे add पर click करेंगे यहां से आप new password जो आप रखना चाहें वो रख सकते हैं confirm password में उसी password को डालेंगे और password हिंट में आप अपने password के लिए कोई भी हिंट दे सकते हैं next करेंगे तो देखिए यह आपका password चेंज को सुखा है अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें share करें और चैनल पर पर प्लिवार आएं तो चैनल पर प्लिवार आएं